है कि अ आगे मैं कि अदिए कि आए आए सब बच्चे भी हाँ जी सब बच्छा आजाएं फटा फूर्ट चे तो हमारा पहले प्रेशन है साइन थ्री एक्स प्लस फाइब क्वेश्चन नूम्बर वन डी बार डी एक्स ओफ साइन थ्री एक्स फ्लस फाइव चल्दी सिकीजी है रहे है फंग आज़ग क्वेश्चन साइन 3x plus 5 का differentiation का formula नहीं पता आपको किसका formula बता अपको sin x का formula बता है कि नहीं आपको sin x का formula बता है ये बास होण में आपको तो आप क्या माननें इसको आप 2 मिनिट के निए इसको मन में sin x मान लगें ठीक है बटा sin x यहां जी अन्षुल गुड़ी इवरीबड़ी अधियर्ट सब्सक्राइब इसको देखेंगे गुड़ी इवरीबड़ी आधी इसको मन में क्या वाल लेंगे इतने पॉर्शन क्या माल लेंगे एक्स अब आप पढ़ोगे इसको तो यह लेंगे साइन एक्स साइन एक्स का डिफरेंट्शेशन कितना हैगा कॉस एक्स साइन एक्स का डिफरेंट्शेशन कितना होता है कॉस एक्स तो साइन एक्स का कॉस एक्स लेकिने एक्स तो रहना है यह क्या है साइन एक्स तो है नहीं यह तो 3x प्लस 5 है इसलिए दी बाइदी एक्स ओ 3x plus 5 से multiply करते हैं तो यह कितना हो जाएगा cos 3x plus 5 into अब d by dx of 3x plus 5 कितना होगा देखिए 3x का differentiation कितना होगा 3 into 1 यानि 3 और 5 का differentiation कितना होगा 0 यानि यह जाएगा 3 into तो यहां से में क्या पता रगता है कि d by dx of k into fx ठीके d by dx of k into fx कितना होगा k बाहर से जाएगा d by dx of fx यानि हम क्या देखते हैं जब भी किसी function के साथ constant होता है तो constant का differentiation नहीं होता है वो common बाहरा जाता है और सिर्फ differentiation किसको होता है function को होता है इस बात को आप note कर ले अग दूसरी बात आपके note कर ले कि d by dx of 0 d by dx of constant is 0 किसी भी constant का differentiation कितना होगा हमेशा 0 होगा ठीक है किसी भी constant का differentiation कितना होगा हमेशा 0 होगा ठीक है हाँ जी यह होगा clear अब question number second देखिए अब 10 square x d by dx of 10 square x इसका हमेशा करना है ठीक है त्रीक इतना जाएगा d by dx of 10 x का whole square ठीक है इस तरह से 10 square x को कि लिख लें हम 10 x का whole square ठीक है d by dx of 10 square x होगे लिख लें d by dx of 10 x whole square clear तो यह हो जाएगा हमारे पास अब ग्यां दीजे अब यह क्या होना चाहिए था यह x square होना चाहिए था ठीक है हाँ जी कारतें को डिख लें यह x यह x होना चाहिए था clear भी बाद x square clear अब x square का differentiation कितना होता है x square का differentiation x square का होगे लिख लिख लें होता है clear होगे बाद प्रिखित आजाएगा 2 10x इंटू 10x का differentiation कितना होगा sec square x यह इसका answer हो जाएगा clear होगे बाद इसके बाद है sin of log x question number 3 d by dx of sin of log x इसको करेंगे किजिए फटा-फट सिर्फ d by dx of sin of log x ठीक है तो क्या करेंगे क्या होना चाहिए था यह sin x होना चाहिए था यह क्या होना चाहिए था sin x तो इसलिए log x को मन में आपके पास कितना होता है था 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 ठीक है rob x ये है हमारी पर स्टूशन दिखाई िख सडव मोज ही पावग साइन नूटव में सकते हो सायब मुद्ध आप इस में चिह तो आप इसको मुयन में कYमाललें इस तो यह होना चीह था ईपाउट साइन ऑइप आप अब तो यहां पर क्या करेंगे अब दी बाइड एक्स आफ साइन रूट एक्स से मल्टिप्लाय करेंगे अब यहां पर क्या करेंगे ठीक, अब ये तो हो चुका, अब इसका differentiation, अब sin root x का direct formula आपको बता है, नहीं पता है, यह नहीं आप chain और पड़ेगी, तो अब आप देखी यह रही chain, वो direct chain थी single, अब यह double chain हो गई, अब एक बार और हमें सोचना पड़ेगा, अब यह sin root x है, ठीक है, अब होना क्या तो ही हो जाएगा e power, इसको तो आप छेड़ना नहीं हो, कि differentiation हो चुका है, अब यह क्या है, sin x, sin x है कितना, cos x, sin x का differentiation कितना, cos x, लेकिन यह x थोड़ेगा है, यह क्या है, यह तो root x है, इसलिए root x के differentiation से हम लोग multiply करें, तो आप देखीए, यह change दो बार चलेगी है, हमारी ठ e power, sin root x into, cos root x into, अब root x का differentiation कितना हो, अब 1 upon 2 root x, root x का differentiation में आपको याद कराने के लिए बोला था, दो यह differentiation में बोले थे, आपको, इतो root x का कितना, 1 upon 2 root x, और 1 upon x का कितना, minus 1 upon x को, और यह important है, यह आपको याद होने चाहिए, ठीक है, next question आएगा मर पाद, 3 power x log x, d by dx of 3 power x log x, ठीक है, यह है मर पास question, d by dx of 3 power, x log x, हाँ जी, बिल्कुल सही आयूश, ठीक है, तो d by dx of 3 power x log x, तो जहाँ दीजिए, हम, x log x को मिन में क्या माल लेंगे, x log x को मिन में क्या माल लेंगे, x, तो जब हम x log x को x बोल लेगे, तो यह क्या लिखा हुआ है, यह रिखा है, d by dx of 3 power x, क्या लिखा है यह, d by dx of 3 power x, तो 3 power x को मैंने फॉर्मूला बताया था न, a power x का फॉर्मूला बताया था न, a power x का as it is होता है, a power x का differentiation, a power x, साथ में क्या लिखेंगे, log a, तो यह सब मैं इसको क्या मानना हूँ, 3 power x, तो आमसर कहा जाएगा, 3 power x into log 3, यह आजाएगा, यह पासमच में आएगा आपको, ठीक है, क्योंकि आमने इसको मन में क्या माल ल आजाएगा, 3 power x as it is, into log 3, ठीक, लेकिन यह x महीं है, यह तो x log x है, ध्याम दीजिए, x थोड़ा ही न है, यह तो x log x है, इसलिए, इसके differentiation से हम, multiply करेंगे, इसलिए, इसके differentiation से क्या करेंगे, multiply करेंगे, तो यह तो 3 power x log x into log 3 into x log x का differentiation, अब ध्याम दीजिए, यहाँ पर क्या x function है, और एक log x function है, दो function हो गए, भई, x तो कैसा हो गए, algebraic function हो गया, clear, और log x कैसा function हो गया, logarithmic function हो गया, यहाँ यहाँ पर हम लोगों को एक साथ 2 functions का differentiation कमना है, और एक साथ 2 function का differentiation possible नहीं होता, इसलिए, अब क्या करेंगे, एक एक करेंगे, differentiate करेंगे, clear, एक एक करेंगे X डाहर लोग प्लस, इस वार लोग इस बार लोग इचल घाएगा तो कितना जाएगा 3 पावर x log x into log 3 into 1 plus log x यह अनसरा जाएगा इसको, ठीक है, 3 पावर x log x into log 3 into 1 plus log x, यह हो जाएगा, clear? next question, looking at below d by d x of log sin x whole square d by d x of log sin x whole square यह कुश्चन हम दो देखेंगे ठीक है तो इसमें क्या होना चाहिए इसको हम क्या मान लेंगे इसको log sin x को क्या मान लेंगे मन में x मान लेंगे ठीक है तो यह क्या लिखा हुआ x square क्या लिखा है यह x square तो x square लिखा है तो x square के differentiation कितना होगा 2x भाई x square है x square के differentiation कितना होगा 2x तो यह 2x हो गया ठीक है लेकिन यह x नहीं है यह तो log sin x है ध्यान दीजे यह x नहीं है यह कितना है log sin x यह x नहीं यह log sin x है clear होगे बात यह log sin x है इसलिए इसके differentiation हैं लोग sin x के differentiation है क्या होना चलिए था इसमें क्या करेंगे sin x को मन में x मान लेंगे इसमें क्या करेंगे sin x x मनें गए जैसे आप sin x x माने हैं तो क्या बंदें लॉग sin x लॉग रओग एक्स लॉग एक्स टिक है तो डीगपी एकस ओफ लॉग एक्स लॉग को पाता है तो नहीं किम्ने को घ्रीभागी एक्स लॉग एक्स प्रीपंट्स एख लोग चितना होगा वन अग्स वन गिर वेपों सब्सक्राइब रोगा तो लोग साइए एक्स जी एंटू अब ये साइनेक्स है रहा और साइनेक्स का डिफनेटिशेशन जिए ना होता है को सब्सक्राइब का लिख सकते हैं कि अैसा कि आपेr साइब पावर टू थी ना यहां पर पावर टू मा favorite बवाइनस होते गई एं न माईनस वन है पावर माइन्स पाट कर दूम है यह साने माइनस ओग ना अफ़ी आ मिलम टू मनलतु खेない दिशे तो कोँब एक सीने निविरा टू लग करें में से अंसर को यह हर् exclusively ctor takes into logs साइन चांए तुर कोड़ू ठेक्स इन्टू लॉग्साइन जाहिए यादे रबागा यह शोर्शन है मरा with the law of square root 1 minus cos x upon 1 plus एच़िक है ये होगा दी बाइध एकस ओफ लॉग ब्लस कॉसक्स टीक है तो यहां पर द्याव दीजिक स्वारो हाँ लॉग व दिस फंक्षन टीक दो लॉग पुसुंट यह भी पर पास तो दॉह हम दीजे पहले इसको आप सॉल कर लीजिए बाइध एकस ऑ लॉग root 1-cos x कितना होगा 1-cos x थे तो 1-cos x कितना होगा 2s мяс스λ है 1-cos x कितना होगा 2s 2-s x by 2 your 모두 2cos2 x by 2 ठीक है 2 sum square x by 2। On minus cos x कितना होंगा 2 sin squared x by 2। 1 minus Cos x कितना होंगा 2 sin square by 2। and 1 plus cos x ढ़and 2 ensign ४ codes square x by 2। यह 2 से 2 Caynsul हो Prague 2। d by dx of log root sin square upon cos square, sin square upon cos square कितना होगा 10 square, तो होजागा 10 square x by 2, तो कितना होजागा, d by dx of log, अब 10 square कहां रखा है, square root के अंदर रखा है, ठीके, 10 square कहां रखा है, square root के अंदर cancel हो जागा, तो यह log 10 x by 2 बन जाए, यह क्या बन जाए कि log 10 x by 2, तो basically हमारा question बन गया, बहुत छोड़ा बन गया, जिसा आप से बहुत बड़ा था, ठीके, क्या बन गया भी है, यह इतना बड़ा question हमारा छोड़ा से बन गया, log 10 x by 2, अब ध्यान दीजिए, log 10 x by 2, ठीके, देखें, यहां पर अगर, 1 upon 5 log 5 रखा है, ठीके, 1 upon 5 log 5, ठीक, 1 upon 5 log 5, तो क्या इस 5 से 5 cancel हो जाएगा, यह log से बाहर है, यह log के अंदर है, क्या log से बाहर की चीजिए, log से अंदर की चीजिए को cancel कर देगी क्या, यह concept आपको पता होना चाहिए, कि log से बाहर है, तो ऐसे हैं अगर यहां पर हमने ऐसे लिख दिया, 1 upon sin x, और यहां लिख दिया log sin x, तो आप इस sin x से sin x कैसे cancel कर देंगे, क्या है, इस sin x से sin x कैसल कर दो गया, यह sin x log के अंदर है, इस sin x log से बाहर है, कैसे cancel हो जाए गए यह, अब d by d x of log 10 x by 2 है, चीक है, जी, d by d x of log 10 x by 2, तो हम इसको क्या मान लेंगे, log x, चीक है, तो log x मान लेंगे इसको लोग, तो log x का कितना होता differentiation, 1 upon x, तो 1 upon x, लेकिन यह x थोड़ा ही ना है, यह तो 10 x by 2 है, यह तो 10 x by 2 है, इसलिए इसके differentiation से multiply करेंगे, इसके differentiation से हमने देखे, multiply कर दिया, तो 1 upon x into d by d x of, वो x जो आपने imagine किया था, ठीक है, उसके differentiation, तो यह कितना हो जाएगा, आप चाहें, तो एक काम भी कर सकते हैं, यह sin 10 x by 2 को, 10 x by 2 कहा लिख सकते हैं, cos x by 2 upon sin x by 2, ऐसे लिख लिख लीजे, क्योंकि 1 upon 10 है, तो 1 upon 10 क्या होता है, cot होता है, cot, तो cot को क्या लिख सकते, cos upon sin, ठीक है, into d by dx of 10 x by 2, तो यह क्या होना चाहिए था, यह क्या होना चाहिए था, d by dx of 10 x, हमें तो formula 10 x का पता है, हमको formula 10 x by 2 का नहीं पता है, हमको formula 10 x का पता है, तो 10 x का differentiation के इपना होता है, sec square x, sec square x, यह है, तो यह sec square x, लेकि यह x तो अब भी नहीं है, यह तो अब भी x नहीं है, क्योंकि तो अब x by 2 है, इसलिए differentiation of x by 2 से आपको multiply करना पढ़ेगा, अब अभी हम दीजिए, cos x by 2 upon sin x by 2, और यह कहा है, sec square, तो sec square का रेसी profile क्या रिख सकता है, आप one upon cos square, नहीं सकते, sec square को चैरिक सकते one upon cos square, ठीक है, d by dx of x by 2 कितना हो चाहेगा, 1 by 2, कि भी 1 by 2 बाहर आजाएगा, और x का differentiation कितना हो जाएगा, 1, clear होगी बाद, 1 by 2 बाहर से लागया, और x का differentiation कितना हो गया, 1 हो गया, ठीक है, अब देहां दीजिए, एक cos से एक cos cancel हो जाएगा, clear होगी बाद, एक cos से एक cos cancel, एक cos से एक cos cancel हो जाएगा, तो आप देखिए इसकों लोग लिख रहे है, कैसे लिखेंगे, 1 upon, क्या क्या है, एक, दो, तीन, एक दो, तीन, तीन चीज़े हैं, तीनों को लिख दीजिए, 2 sin x by 2 cos x by 2, यह हो जाएगा, 1 upon 2 sin x by 2, आगर मैं x by 2 क्या बनूँ? थीटा, अगर मैं x by 2 क्या बनूँ? थीटा, तो 2 sin theta cos theta, क्या हो जाएगा, 2 sin theta cos theta, हाई का法 मूला है, 2 sin theta cos theta काहई का formula होता है, sin 2 theta का formula होता है, ठीक है, तो जाएगा sin 2, और theta किसको बना था आपने, एक्स बार्ट ये गैंसल होगे 1 अपॉन साइन एक्स जीसे आप क्या किसकता है कोसक एक्स ठीक है तो ये इसका आंसर रहे हो कोसक एक्स ये हो जाएए तो ये लोग एक्स प्लस रूट एक्सकाट प्लस वन यह है मरपस ठीक है लोग एक्स प्लस रूट एक्सकाट प्लस वाइब को करना है तो तो कैसे करें एक संपनलू इसको लाँं दीजिए हिस्को नगीब वूर को मन में क्या मान लिए एकस प्रॉर को मन में क्या मान लेंगे अग्या है । LH । लॉइँ नुन लॉइधा फोल मैं एक्स गोराइन इत्स चाहर घ्लॉट एक कुर्स ओन य। इसके धी ग्री पर टुम अ आपको टो फोल भॉक्त सब्स executive नहीं हो गांने सकते है लेकिन यह x तो नहीं है इसलिए इसके differentiation से multiply कर दीजिए यह chain बन रहे है हमारी clear आप ध्यान दीजिए यह कितना होगा 1 upon x plus root x square plus 1 ऐसे होगा उसके बात ध्यान दीजिए यहां bracket में x का differentiation कितना होगा 1 plus अब यह इसको क्या format मालना होगे तुम इस वाले portion क्या मालना होगे रूट एक्स रूट के अंदर x माल लीजिए क्योंकि हम इस सीज को एक्स मालने इस पूरे एक्स्प्रेशन क्या मालने एक्स हमें आप बताते है डारेक्ट लाइन करले वाले यह पूरे प्सक्राइब लेजिए रूट देखे शनी ना होगे टो एक्साटेशन की अवान आपन टू रूट आप ब्सक्ति लेक्ट डिए और एक्स्पाइब डिए एक्सप्रें जाए फोहार ना होगे इसलिए झाए टिर्थेशन से दी दिए इक्स्क्राइब्स x x plus root x2 plus 1 into 1 plus 2 upon 2 root x2 plus 1 2x and x2 के इस्चेशन कितना होगा ? 2x जिरी तो existe मधीन टीक है अभयांप लूसे इक थाए में से हेल 12 कि अभी इति तो आप यहांपर ऑफ दीजिए हमक फार्स्तों सब्दबाइब करें अब ध्याद अब ध्याद थिब अग में 116 प्लस कणों catalans C × वन अपोने च स्कॉार प्लस डुट मैं स्कॉएड ब्लसभॉन अपोन रूट है आपका आपका आणसर हो जाएगा यह हो जाएगा मरपस चीक है नेक्स कुशन देखता हम लोग कुशन नमबर माई नेक्स कुशन देखता हुआ यहां कि आविवा डिये एक्स ऑफ टैन एक्स और पावर शायिंग्स चीक क्लियर अब द्यान दीजेंगे आप इस पूरे एक्स्प्रेशन को हम लोग क्या माल लेंगे एक्स माल लेंगे यह वा समझने है आपको ठीक है इस पूरे एक्स्प्रेशन क्या माल लेंगे 10x 10x पर कितना होता है सेक्क स्क्वार एक्स तो सब्सक्वार एक्स तो लिए एक्स होड़ा है तो ए-पावर साइन एक्स है इसलिए हम d by dx ए इपावर साइन खरेंगे ग्लिए कितना हो गया सेक्स्क्वैर एपावर साय एक्स इंटू । न है तो देड्वीदेग्सट्रीश दिपावर साइन ऐस फोर्मूला पता मुझए तो ंक्या करेंगे इस को क्या मैं लेंगे अग इस एक्स्प्रेशन को मन में क्या मान लेंगे, x मान लेंगे, e power x, e power x का differentiation as it is e power x, आपको बता है ना, e power x का differentiation e power x, लेगी नहीं x वोड़ा है, यह कितना है, यह तो sin x है, इसलिए इसके differentiation से हम लोग multiply गरेंगे, चीक है, तो अभी कितना हो जाएगा, sec square e power sin x into, यह हो गया एक्ता expression, into e power sin x into, sin x का differentiation कितना हाएगा, cos x, यह आजाए इसकाँज़, ठीक है, इस टाइचे से कुर्ष्चन हमारा, हो जाएगा, next time I have a question, d by dx of e power x into log sin 2x, e power x into log sin 2x, यह हमारा question है, ठीक है, d by dx of e power x into log sin 2x, यह हमारा question है, इसको हमें solve करना है, तो हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं, कि यहाँ पर एक ही question में दो function है, कौन-कौन से, एक तो exponential function है, और एक हमारा logarithmic function है, ठीक है, एक तो exponential है, और एक logarithmic function है, clear, तो हम क्या करेंगे, आप एक product rule लगाएंगे, ठीक है, तो product rule लगाएंगे, यह हम दीजी हम लोग, यह question हो गया, यहाँ पर हम लोग product rule लगाएंगे, धान दीजी, क्या आएगा, e power x बाहर, d by dx किसका, log sin 2x है, प्लस log sin 2x बाहर, d by dx बाहर, e power x, इस तरीके से हम product rule simply लगा लेंगे, कोई भी दिकत नहीं होगी, ठीक है, तो यह कितना जाएगा, e power x into log sin 2x, ठीक है, log sin 2x, तो इसे मिल में क्या मान लेंगे आप, x, तो इस expression को हम लोग x मान लेंगे, log x है कितना, 1 upon x, लेकिन यह तो sin 2x है, इसलिए इसको क्या करेंगे, sin 2x के differentiation से, मुल्टिप्लाइ करेंगे, sin 2x के differentiation, ठीक है, यहनी, d by dx of sin 2x, प्लस, ऐसे यहाँ पर आजाएगे, यहाँ पर क्या आएगा, log sin 2x as it is, log sin 2x as it is रहेगा, into d by dx of e power x, चीक है, d by dx of e power x कितना, e power x के differentiation as it is, e power x इसमें कुछ सोच रहेगी, direct formula है हमारे पास, तो यह तो short out हो गया, यह भी short out हो गया, यह रहेगा, d by dx of sin 2x, तो ज्यान दीजिए कितना हो गया, e power x upon sin 2x into, अब sin 2x का formula कितना होता है, नहीं पता, तो हम क्या करेंगे, 2x को मन में x मान लेंगे, 2x को x मान लें, तो sin x है कितना, cos x, cos x, sin x है कितना, cos x, लेकिन है x तो ड़ा ही ना है, तो 2x है, इसलिए हम 2x के differentiation से multiply करेंगे, 2x के differentiation कितना होगा, 2, तो यह 2 सा multiply करेंगे, plus e power x log sin 2x, ठीक है, आप जहां दीजे कि यह cos 2x upon sin 2x, कितना हो जाएगा, cos 2x, तो जाएगा e power x, है ना, और यह 2 पिया जाएगा, यह 2, यह 2 है ना, यहां पर यह 2 है, जहां दीजे, ठीक, तो यह 2 e power x into cos 2x, plus e power x log sin 2x, ठीक है, ठीक है, इनके प्रेक्टिस कीजिए, NCRT आपके पास है, soft copy मैंने करेखिया, आपके पास है NCRT, questions की practice कीजिए, ठीक है, ओश्वके अ pro यह 2 बार की पास है, इनके है आपके जाएगा, यहें रचाना है, आपके आएगां है, यहां रचाओके जांगादाना है,